Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Bihar के gopalganaja में 264 करोड़ की लागत से बना सतरघाट महासेतु बुधवार को पानी के दबाव से ध्वस्त हो गया। वहीं इस महासेतु के ध्वस्त होने से चंपारण, तिरहुत और सारण के कई जिलों का संपर्क टूट गया है। इस पुल पर आवागमन पूरी तरह बाधित हो गया है। इसी मामले में नीतीश सरकार पर विपक्ष और राष्ट्रीय जनता दल के नेता Tejaswi यादव ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर वीडियो पोस्ट करते हुए तंज कसा है। 29 दिन के भीतर पुल ध्वस्त होने को लेकर जबरदस्त प्रहार किया है। Tejaswi यादव ने अपने ट्वीट में लिखा, 8 वर्ष में 263.47 करोड़ की लागत से निर्मित gopalganaja के सतरघाट पुल का 16 जून को नीतीश जी ने उद्घाटन किया था। आज 29 जून, यानी कि आज 29 दिन बाद यह पुल ध्वस्त हो गया है। खबरदार, अगर किसी ने इसे नीतीश जी का भ्रष्टाचार कहा तो। 263 करोड़ तो सुशासनीय मुंह दिखाई है, इतने की तो इनके चूहे शराब पी जाते हैं। बता चलें कि बीते 16 जून को सीएम nitishkumar ने पटना से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस महासेतु का उद्घाटन किया था। gopalganaja को चंपारण से और इसके साथ तिरहुत के कई जिलों से इस महासेतु को जोड़ने का यह अति महत्वाकांक्षी पुल था। इसके निर्माण में करीब 264 करोड़ की लागत आई थी। gopalganaja में आज 3 लाख से ज़्यादा क्यूसेक पानी का बहाव था। गंडक के इतने बड़े जलस्तर के दबाव से इस महासेतु का अप्रोच रोड टूट गया, जिसकी वजह से आवागमन बंद हो गया है। बैकुंठपुर के फैजुल्लाहपुर में यह पुल टूटा है, जहां पर देखने के लिए लोगों का तांता लगा हुआ है। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की report.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.